Aquatic Aquatic मने पानी देख़ो आप Aquatic लिख लिया? एक गज़ेश यह देख़ो आप शब्द आ रहा है Aqua क्या बढ़ाने ये ? Aqua Aqua मने पानी और TICTiq इसको हिंदी का Tic समझेगे जो पानी में टिक जाए जो पानी में टिक जाए वो क्या है ? Aquatic आगे बढ़ते हैं, Aquatic Plants. अब देखो याद अनुशिर होगा आपको? Yes sir. Aquatic Plants क्या होते हैं? Aquatic Plants. देखो, Plants मने पौधे, Aquatic मने यह देखो आप. पहला शब्द क्या है? Aqua. Aqua मने? पानी. Aqua मने? पानी. अगला शब्द है टिक, जो पानी में टिक जाए. पानी के अंदर जो पौधे पहला होते हैं, उन्हें बोलते हैं Aquatic Plants. यानि के पानी के अंदर टिकने वाले Plants, पानी के अंदर टिकने वाले पौधे क्या कहलाते हैं? Aquatic Plants. है ना Method बढ़िया? जिन्देगी में कभी नहीं भूलोगे, Aquatic का मतलब है Aqua मने पानी, टिक मने जो टिके, काँ टिके, पानी के अंदर Aquatic Plants. इसी पेकार Aquatic Sports होते हैं, Aquatic Games, जो पानी के अंदर गेम्स खेली जाते हैं, मतलब पानी के अंदर टिककर जो गेम्स खेली जाएं, उसे Aquatic Games कहते हैं, आपने देखा होगा, Olympic Games दिखाते हैं, कि पानी के अंदर Swing करते हैं लड़के लड़कियां, पानी के अंदर Musical Dance होता है, है है ना, तो यहां से शब्द का जनुवा, अच्छा लगा, तो बोलो अच्छा लगा, अच्छा लगा, अच्छा लगा, रे, अच्छा लगा, अच्छा लगा, अच्छा लगा, रे, जैसे मैंने रे शब्द जोड़ दिया, गीत को पूरा करने के लिए, धुन बनाने के लि लेकिन कोई इंट्रवी भी पूछे तो उसको नहीं यह नहीं कहना कि जो पानी में टिक जाए वह अक्विटिक है। आपने क्या कहना है। पानी के अंदर पैदा होने वाले पौधों को हम क्या बुलते हैं। अक्विटिक पानी समुद्र के अंदर बहुत सारे पौधे होते हैं। अक्विटिक अनिमल्स भी होते हैं। जो पानी के अंदर ही रहते हैं। राइट। पानी के अंदर टिकने वाले पौधे क्या कहलाते हैं। अक्विटिक पौध। अक्विटिक स्पोर्ट। एक्विटिक मने एक्वा टिक, एक्वा मने पानी, एक्वा मने पानी, टी आई सी टिक जो पानी में टिक जाए, पानी में टिकर जो गेम्स केरे जाते हैं, उनका मुलते हैं एक्विटिक गेम्स या एक्विटिक स्पोर्ट्स